Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों आज के स्टूडियो में मध्यप्रदेश के जिले की 50 क्लास ही रहेगी। इससे पहले हम 49 क्लास तक कवर कर चुके हैं, जिसके लिंक आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर ऊपर आई बटन पे भी आपको मिल जाएगी, वहां पर भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। देखिए ये 49 क्लास जो रहेगी इसमें हम बात करेंगे उमरिया ज़िले के बारे में। देखिए आपका जो उमरिया जो ज़िला आता है ये काफ़ी स्पेशली है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आपकी निकल कर आती है जो आपकी एग्जाम में कई बार रिपीट होती हैं। तो इससे रिलेटेड संपूर्ण जो जानकारी है, महत्वपूर्ण जानकारी आपको आगे दी जाएगी, इसलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर से देखिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत से मिल जाए। देखिए आपके लिए क्वेश्चन लेकर आए, क्वेश्चन ऑफ the day आपका है, आप जो रहेगा उमरिया जिला जो है किस संभाग में आता है ये आपको बताना है। अब चार ऑप्शन भी आपको मिले हुए, आयुब का आपको सभी को पता है, तो जल्दी से जाके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि इसका सही जवाब आपका क्या होगा। क्लियर है? अब आगे आगे बढ़ते हैं, हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन सभी संभागों के बारे में। देखिए दस संभाग अभी मध्य प्रदेश में हैं, इन दसों संभागों में से हम दसों को कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ पर हम उज्जैन, इंदौर, नर्मदापुरम, भोपाल, इसके अलावा ग्वालियर, चंबल सागर, जबलपुर, रीवा, इसके अलावा शहडोल संभाग भी हम कवर कर चुके हैं। देखिए शहडोल संभाग में शहडोल जिला हमने कवर कर लिया, आज उमरिया जिला कवर कर रहे हैं। बाकी कल आपको जो है अनूपपुर जिले का भी वीडियो मिल जाएगा, तो आप निश्चिंत रहिएगा। आपका पूरा जो है दस संभाग के जितने भी जिले हैं, कितने जिले हैं आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, आप सभी को पता है। तो देखिए फिफ्टी क्लास ही रहेगी और वो फिफ्टी वन जो है अनूपपुर हम क्लियर कर लेंगे। तो आप सोचेंगे कि देखिए बावन तो जिले हैं मध्य प्रदेश में और आप इक्यावन वीडियो कैसे आपके हो रहे हैं। तो देखिए हम एक वीडियो जो बनाया था उसमें हमने मुरैना भिंड शायद ऐसे करके चंबल संभाग का वो जिला था जिसमें एक वीडियो में दो जिले कवर कर लिए थे, उसकी वजह से जो सीरीज़ है उसमें एक की कमी हो गई, इसलिए आपको जो है इक्यावन जो जिले हैं यहाँ पर वीडियो मिल पाएंगे इस सीरीज़ के, बाकी बावन जिले उसमें पूरे कवर हो गए हैं। तो ये चीज़ें थी। बाकी आज हम बात कर रहे हैं उमरिया ज़िले के बारे में। तो आइए उमरिया के जो कि स्पेशल जो लोकेशन है वो आपको सबसे पहले बताते हैं। देखिए यहाँ पर ये आपका शहडोल संभाग है पूरा, तो ये शहडोल जिला आपका है, ये उमरिया जिला है, ये आपका अनूपपुर जिला है। आज हम उमरिया ज़िले को कल उमर जो कि अनूपपुर ज़िले को हम कवर करेंगे। देखिए सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ये बेसिक मैप है उमरिया ज़िले का, आप आसानी से इसको पॉज करके देख सकते हैं और पूरी चीज़ें जो है आसानी से समझ सकते हैं। देखिए उमरिया जो जिला है मध्य प्रदेश के उत्तर पूर्व में ये स्थित है। अब आप सभी को पता ही है, जैसे कि हम आपको बता चुके हैं ये कहाँ पर स्थित है, ये आपका उत्तर और ये आपका पूर्वी एरिया है। तो यहाँ पर ये पूर्वी उत्तर पूर्व में आपका आता है, ये आप याद रखिएगा कहाँ पर आता है, ये आपका उत्तर पूर्व में आता है, ये पूर्व है, ये आपका उत्तर है, तो उत्तर पूर्व ये जिला आपका हो जाता है। क्लियर है चीज़ें।
इसके अलावा जो है इसका जो भौगोलिक क्षेत्रफल है 4548 वर्ग किलोमीटर है और जिले की सबसे बड़ी लंबाई लगभग जो है 150 किलोमीटर की है। इसके अलावा उत्तर से दक्षिण और सबसे बड़ी चौड़ाई पूर्व से पश्चिम तक है 60 किलोमीटर की। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर हम बात करें तो इसके अनुसार जनसंख्या यहाँ की है चौंसठ जो कि छः लाख चौवालीस हज़ार सात सौ अट्ठावन, छः लाख चौवालीस हज़ार सात सौ अट्ठावन यहाँ की जनसंख्या है और जिसमें से लगभग जो है तिरासी परसेंट जनसंख्या यहाँ की है ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। इसके अलावा जिले में जो है इस उमरिया जिले में व्यापक जंगल भी बहुत बड़ा जंगल है और इसका जो क्षेत्रफल है कुल क्षेत्रफल का जो है ये बयालीस प्रतिशत है, यानी ये जो जितना भी क्षेत्रफल है इस जिले का इसका बयालीस परसेंट व्यापक जंगल इसमें है और ये जो है वनों से आच्छादित है और इस जिले में खनिज से भी ये समृद्ध जिला इसको माना जाता है। जिले में पाया जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण खनिज कोयला जो कि यहाँ पर है। देखिए शहडोल संभाग का सबसे बड़ा आपको पता होगा सोहागपुर शहडोल में आता है, वो आपका सबसे बड़ा आता है जो कि कोयले की खदान के नाम से जाना जाता है। तो ये आपका जो शहडोल संभाग है इसमें कोयला महत्वपूर्ण खनिज है और परिणाम स्वरूप जिले का में साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड द्वारा आठ खदानें संचालित भी यहाँ पर की जा रही है। आइए आगे हम बात करते हैं थोड़ी सी और। तो देखिए जिले में प्रसिद्ध बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका यहीं पर है, याद रखिएगा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया जिले में ही स्थित है। और Sanjay Gandhi thermal power station जिसको मंथ मंगथर पाली ये जो है यहाँ पर स्थित है। उमरिया पहले दक्षिण रीवा जिले का मुख्यालय था और उसके बाद बांधवगढ़ तहसील का मुख्यालय जो है शहर था। और यह लगभग जो है उनसत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। शहडोल मूल जिले से कटी हुई सड़कें कटनी रीवा और यहाँ पर ये जो है दौड़ जोड़ती है जिन पर नियमित बसें भी यहाँ पर चलती हैं। देखिए उमरिया जो है दक्षिण पूर्वी रेलवे के कटनी बिलासपुर खंड पर एक रेलवे स्टेशन भी है। इसके अलावा अगर आपको और थोड़ा सा बताए तो हम देखिए यहाँ पर बांधवगढ़ जो है यहाँ किला यहाँ पर काफ़ी फेमस है, बांधवगढ़ अभ्यारण्य नेशनल पार्क है, वो भी काफ़ी बार पूछे जाते हैं। बांधवगढ़ का जो किला है इसको हम डिटेल में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए बांधवगढ़ जो जो है आपका उमरिया जिले में तहसील का नाम है। किसका नाम है? ये तहसील है उमरिया जिले की, ये आपको याद रखना है। और पूर्व में जो है माघ वंश के बांधवगढ़ साम्राज्य की राजधानी भी थी और ये तहसील का मुख्यालय भी था और वर्तमान में इसका जो मुख्यालय उमरिया है। बांधवगढ़ का किला जो है काफ़ी पुरातात्विक और ऐतिहासिक महत्व का जो स्थान रहा है और यहाँ एक प्राकृतिक अभेद्य किला भी है। समुद्र तल से इसकी जो लगभग ऊंचाई है वो यहाँ पर दूरी जो है 2430 मीटर की है और ये पहाड़ी पर स्थित है। इसके अलावा बामनिया पहाड़ी भी किले में का एक हिस्सा है। इसके अलावा यहाँ पर एक प्राचीन जो है इससे घिरा हुआ है, ये एक प्राचीन से घिरा हुआ है, इसलिए यहाँ पर जो है बामनिया पहाड़ी भी किले का एक हिस्सा है। इसके अलावा उमरिया शहर से लगभग इकतालीस किलोमीटर की दूरी पर जो है किला रीवा उमरिया रोड पर है। ये जो किला है उमरिया शहर से इकतालीस किलोमीटर की दूरी पर रीवा उमरिया रोड पर है। ये आपको याद रखना है फैक्ट। इसके अलावा आगे हम बात करें चांदिया, जो कि चंदिया साग के बारे में, ये भी काफ़ी बार आपके एग्जाम में जो कि रिपीट होता रहता है। चंदिया साग ये क्या है, तो देखिए ये जो है लगभग 21 किलोमीटर की दूरी पर उमरिया कटनी मार्ग पर स्थित है चंदिया खास। और यहाँ पर चंदिया खास जो है रेलवे स्टेशन, जिसे चंदिया रेलवे स्टेशन के रूप में भी जाना जाता है। पूछा जाए कि चंदिया रेलवे स्टेशन कहाँ पर है, तो ये आपका उमरिया ज़िले में आता है। चंदिया खास का सबसे महत्वपूर्ण स्थान एक छोटा मंदिर है जो कि देवी कालिका को समर्पित या की आकर्षित करता है और उसका मुंह खुला हुआ है, लेकिन उसकी बाहर जो है फैली हुई जीभ टूटी हुई है। और ये भगवान राम और उनकी पत्नी जानकी का एक पुराना मंदिर भी है। इसके अलावा यह चंदिया के ठाकुर की सीट भी है, आ, सीट भी थी। और इसके अलावा शिवरात्रि के अवसर पर फरवरी मार्च में तीन दिनों के लिए सुरसावाही चंदिया में एक छोटा सा जो मेला है वो आयोजित होता है। देखिए छोटे छोटे मेले भी आपके एग्जाम में पूछे जाने लगे हैं, तो इस मेले को भी आप याद रखिएगा। चंदिया का मेला भी आपसे पूछा जाएगा, हो सकता है पूछ लिया जाए, या फिर सुरसावाही चंदिया जो है ये मेला भी आपसे पूछ लिया जाए। कहाँ पर लगता है, तो ये आपका चंदिया साख में लगता है, जो कि आपका उमरिया जिले में आता है। फरवरी में लगता है, शिवरात्रि में, फरवरी मार्च में तीन दिनों तक ये मेला चलता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पाली बीरसिंहपुर के बारे में, ये भी काफ़ी बार रिपीट होता रहता है। देखिए पाली उमरिया शहडोल मार्ग पर लगभग 36 किलोमीटर की दूरी पर यह स्थित है और उमरिया से एक अन्य सड़क पाली से मंडला होते हुए डिंडोरी जाती है। पाली एक रेलवे स्टेशन भी है। इसके अलावा पर्यटकों को ठहरने के लिए एक विश्राम गृह भी यहाँ पर है। रेलवे स्टेशन जो है इसको पाली बीरसिंहपुर स्टेशन के रूप में जाना जाता है, ये आप याद रखिएगा। रेलवे स्टेशन के पास एक मंदिर है जो बिरसिनी देवी का स्थान है और लोकप्रिय मान्यता के अनुसार वह देवी काली है और यह कंकाल देवी के रूप में प्रस्तुत की गई, लेकिन उनका मुंह बंद था। कुछ हिंदू मंदिरों में पुरानी जैन मूर्तियों में कई अवशेष यहाँ रखे गए थे। नवरात्रि के अवसर पर देवी के मंदिर के पास वार्षिक मेले अक्टूबर और मार्च दोनों में आयोजित किए जाते हैं। तो ये थोड़ी सी डिटेल है, बाकी आपको थोड़ा सा और बताएं तो देखिए उमरिया जो जिला है ये आपका कब बना था, ये आपको थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। देखिए उमरिया जो जिला है ये दस जून, दस जून उन्नीस सौ जो है उन्नीस सौ अंठानवे को, उन्नीस सौ अंठानवे को शहडोल संभाग, शहडोल से जो है पृथक करके इसको नया जिला बनाया गया था और ये कोयला क्षेत्र के अंतर्गत इसको रखा गया है इस जिले को। यहाँ पर देखिए पनफटा जो है, पनफटा ये क्षेत्र यहाँ पर है कोयला क्षेत्र है पानफटा, और ताला जो है प्रागैतिहासिक कालीन महत्व का जो कि स्थल भी ये रहा है। बांधवगढ़ यहीं पर है, तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं। बाकी उमरिया जो है जिला मुख्यालय, जोहिला कोयला घाटी यहाँ पर है। सेलाक बनाने का जो कारखाना है वो भी यहाँ पर लाख उत्पादन में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान ये रखता है। इसके अलावा क्षेत्रफल की बात करें, हम आपको बता चुके हैं, बाकी और बता देते हैं, चार हज़ार छिहत्तर यहाँ का वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है छः लाख चौवालीस हज़ार सात सौ अट्ठावन यहाँ की जनसंख्या है, एक सौ अट्ठावन यहाँ का जनघनत्व है, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा बात करें लिंगानुपात की, तो लिंगानुपात भी यहाँ का जो है वो 950 है। क्लियर है। और यहाँ पर सात तहसील हैं, ये आपको याद रखना है। विकासखंड यहाँ के तीन हैं। और अगर हम बात करें महत्वपूर्ण आकर्षण स्थल की, पर्यटन स्थल की, तो वो बात करें तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर टाइगर प्रोजेक्ट में जो शामिल है। बांधवगढ़ किला जिसमें भगवान विष्णु की मूर्ति है, भित्ति चित्र वाली बत्तीस गुफा है इसके अंतर्गत आती है। कुछ और फैक्ट हम जानेंगे, उससे पहले थोड़ी सी और डिटेल आपको दे देते हैं। देखिए उमरिया टाउन जो है ये भी काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। उमरिया जिले का मुख्यालय शहर और बांधवगढ़ तहसील पूर्व में उमरिया दक्षिण रीवा जिले का मुख्यालय था। ये शहडोल संभाग, शहडोल से लगभग जो उनसत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और रेलवे स्टेशन के पास एक शिव मंदिर है जिसे सा, सागर मंदिर के नाम से जाना जाता है। तो पूछा जाए सागर मंदिर कहाँ पर है, तो आप निश्चित ही लगा के आएंगे सागर में। तो ये आपको कंफ्यूज करने वाला फैक्टर रहेगा, हो सकता है आपको कंफ्यूज कर भी दे, इसलिए इसको याद रखिए कि रेलवे स्टेशन के पास एक शिव मंदिर है जिसे सागर मंदिर के नाम से जाना जाता है। तो सागर मंदिर कहाँ पर है? ये आपका उमरिया टाउन उमरिया जिले में स्थित है और ये एक पुराना मंदिर था जिसे हाल ही में फिर से बनवाया गया है। खजुराहो के मॉडल में नक्काशीदार सुंदर मूर्तियों के साथ इसे इसके मुख्य द्वार अभी भी जो है बरकरार है। इसके अलावा पास ही ज्वालामुखी मंदिर भी है। ज्वालामुखी मंदिर, ज्वालामुखी जो मंदिर है वो भी आपका उमरिया टाउन में ही है आपका। और शहर से डेढ़ साढ़े छः किलोमीटर की दूरी पर एक और मंदिर है। खजुराहो पैटर्न के सामान नक्काशी के साथ है और इसे मारीवाल मंदिर के रूप में जाना जाता है। उमरिया अपनी कोयला खदानों के लिए प्रसिद्ध है, जिसे अठारह सौ इक्यासी में भारत सरकार द्वारा खोला गया था और उसी वर्ष रीवा दरबार में स्थानांतरित इसको कर दिया गया था। आइए बात कर लेते हैं उमरिया जिले के बारे में, थोड़ी सी स्पेशल चीज़ों के बारे में। उमरिया में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। इसके अलावा यहाँ देश में सर्वाधिक बाघ घनत्व वाला राष्ट्रीय उद्यान है। इसे उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर जो है इसमें शामिल किया गया था। और बांधवगढ़ का जो किला है बघेल वंश के शासकों द्वारा चौदहवीं शताब्दी में बनाया गया था। इसके अलावा यहाँ शेष शाही तालाब और विष्णु मंदिर स्थित हैं। यहीं पर लाख बनाने का सरकारी कारखाना भी स्थित है। वीर सिंहपुर पाली में संजय ताप विद्युत गृह भी यहाँ पर स्थित है। काफ़ी आईएमपी फैक्ट आपके लिए। और जिस जिले में पाए जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण खनिज कोयला है, परिणाम स्वरूप जिले में साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड और नौरोजाबाद द्वारा आठ खदानें यहाँ पर संचालित भी की जा रही हैं। जिले में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, तालाब और संजय पावर थर्मल जो मानगढ़ पाली यहाँ पर इसमें स्थित है। उमरिया जिले पहले दक्षिण रीवा जिले का मुख्यालय था और बाद में बांधवगढ़ तहसील का मुख्यालय शहर था। यह अपने मूल जिले शहडोल से लगभग उनसत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके अलावा सड़कें जो यहाँ पर ये जो चीज़ें आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, तो ये आपको थोड़ा सा देख लीजिएगा।
देखिए उमरिया का इतिहास हम जानने की कोशिश करते हैं, काफ़ी बार पूछा जाता है। देखिए उमरिया उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो है अलग होने के बाद में शहडोल से अलग हुआ था, आपको बता देते हैं। उससे पहले ये शहडोल जिले का हिस्सा हुआ करता था। उमरिया पर लोधी राजपूत जो थे मालगुजार, इनका शासन था और लोधी राजपूत जो परिवार ने लक्ष्मी नारायण का मंदिर भी यहाँ पर बनवाया था। उन्होंने एक बड़ा प्रवेश द्वार भी बनवाया था जहाँ से हाथी प्रवेश कर सके, इसलिए इसका नाम भी हाथी दरवाजा इन्होंने रखा था। पूछा जाए हाथी दरवाजा कहाँ पर है, ये आपका उमरिया में ही स्थित है। बाद में रीवा के बघेल राजपूतों ने इस क्षेत्र को लोधियों से जीत लिया और फिर सत्रहवीं शताब्दी में कुछ वर्षों के बाद रीवा रियासत की दक्षिण राजधानी इसको बनाया गया। और उमरिया घने जंगल और बाघ के कारण जो है हमेशा कई राजकुमार और राजाओं के लिए एक पसंदीदा शहर भी रहा है। और यहाँ पर जो एक घने जंगल थे और कहीं बाघों बाघों का घर इसको कहा जाता था, एक तरह से बाघों का गढ़ कहा जाता था, क्योंकि बाघों का घनत्व तो सर्वाधिक यहाँ पर देखने को मिलता है। बांधवगढ़ के जंगल रीवा के महाराजों के लिए अखेट रहा है। तो देखिए यहाँ पर अगर थोड़ी सी चीज़ें और हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं ताकि आपको भी और ज़्यादा डिटेल में चीज़ें पता चल पाए। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल सर्वाधिक बाघ घनत्व वाला जिला ये है। इसके अलावा ओहिला और उमरिया दो बड़े कोयला क्षेत्र यहाँ पर है, नाम यहाँ याद रखिएगा, ओहिला और उमरिया। क्लियर है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान चारों ओर से पहाड़ियों से घिरा हुआ है और ये बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है, ये भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ के वन हर्रा और भिलाला एकत्र किया जाता है। उमरिया में लाख से चमड़ा बनाने का सरकारी कारखाना यहाँ पर है। प्राचीन किला है, खनिज संपदा के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ पर जो है बांधवगढ़ का किला बघेल वंश के शासक विक्रमादित्य ने चौदहवीं शताब्दी में बनवाया था, जो कि हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। शेषशाही तालाब और विष्णु मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। तो ये डिटेल थी आपके लिए जानना बेहद जरूरी, जो आपको आगे याद भी रखना है, हो सकता है आपके एग्जाम में भी रिपीट हो जाए। फ्रेंड्स आगे आपको और जो वीडियो रहेगा अनूपपुर जिले वाला वो भी जल्द से जल्द मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।